वाड़ी थाने के आठवां मैल में 12 साल के नाबालिग बच्चे के साथ पांच बालक और दो युवक मिलकर दुष्कर्म करते थे। कई बार उसका शोषण करने की घटना सामने आई है, जिससे इलाके में कोहराम मच गया है।
मिली जानकारी के अनुसार बच्चे की मां को पता चला था कि वाड़ी आठवां मैल में पिछले तीन माह से पांच बालक व दो युवक द्वारा एक एक कर नाबालिग लड़के का लगातार शोषण किया जा रहा है। यह सुनकर बच्चे की मां के होश उड़ गए। मां ने घटना के बारे में बच्चे की दादी को बताया। दादी को तुरंत घटना की गंभीरता का एहसास हुआ और बच्चे को लेकर वाड़ी थाने पहुंची। वाड़ी पुलिस ने मौके पर जाकर बच्चे की आप बीती सुनी। चार विधि संघर्ष बालक ने बताया, खेल के मैदान में हिलटॉप कॉलोनी के पास एक नाले के पास बंद घर के खुले बाथरूम में बच्चे के साथ बार बार दुराचार किया जाता था। पता चला कि मना करने पर लड़के को जबरन उठाया और पीटा जा रहा था। लड़का बारह साल का था और आठवीं कक्षा में पढ़ता था। अभियोजक को सूचना मिली कि कुछ लड़के बालक को खेलने ले जाते थे। जब दादी की नजर लड़के पर पड़ी तो बाकी बच्चे वहां से भाग पड़े तो दादी को शक हुआ। दादी ने वाड़ी पुलिस को बताया। वाड़ी पुलिस को जैसे ही घटना की जानकारी मिली, मामले की गंभीरता को देखते हुए वाड़ी पीआई प्रदीप रायनवार मौके पर पहुंचे और बच्चे से पूछताछ करने पर बच्चे और दो मुख्य आरोपियों ने मामले की कबूली दी। बच्चे को आरोपी मौखिक रूप से बच्चे के साथ बार बार दुर्व्यवहार किया जा रहा था। इसमें मुख्य अठारह वर्षीय चिंटू और बादल जीवतोड़े, तैंतीस वर्षीय रवि चौरे का समावेश है। साथ ही एक विधि संघर्ष बच्चा फरार है। वाड़ी पुलिस ने आरोपी के खिलाफ विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है। बच्चों को बाल सुधार गृह भेज दिया गया है। आगे की कार्रवाई डीसीपी अनुराग जैन के नेतृत्व में वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रदीप रायनवार के मार्गदर्शन में डब्ल्यूपीएसआई शकुंतला डोभाड़े द्वारा जारी है। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल।